अस्सलाम वालेकुम। अब हम बात कर रहे हैं वीडियो online कंटेंट की। पिछली दफ़ा हमने स्टैटिक की बात की थी, इस दफ़ा हम वीडियो की बात करें। आपने देखा होगा कि जो वीडियो है वो अब हर जगह नज़र आती है। एक ज़माने में वीडियो जो है वो एक हम कहते थे कि जी बड़ा प्रॉपर स्टूडियो हो या प्रॉपर शूट्स हो और लंबी लंबी फ़िल्में बनती थीं और प्रॉपर कैमराज इस्तेमाल होते थे, स्क्रिप्ट लिखा जाता था और फिर वीडियोस बनती थी। मगर अब जो आजकल ट्रेंड चला है, लोग तो फ़ोन से भी वीडियोस बना रहे हैं। तो जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है या कॉन्सेप्ट है वो अब थोड़ा सा एक्सपैंड हो गया है। वीडियो अब सिर्फ ट्रेडिशनल वीडियो नहीं है, बल्कि अगर कोई एक इमेज है उसको अगर आप बहुत ज़्यादा इकट्ठा लगा दें और वो मूव कर रहा हो, उसको भी वीडियो कहते हैं। अगर कैंडिड तरीके से कोई भी मूवमेंट हो किसी भी किस्म की, चाहे वो एनिमेशन हो, गिफ हो या रेगुलर शूट्स हो, उसको अब हम वीडियो की कैटेगरी में ले आते हैं। जो सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म इस वक्त वीडियोस के लिए वो है यूट्यूब। और यूट्यूब तो उसने तो पूरी दुनिया में एक अपॉर्चुनिटी क्रिएट की है जॉब्स के लिए, पैसे कमाने के लिए। अब तो चार साल के बच्चे जो हैं वो भी मिलियनर्स हैं और वो करते कुछ भी नहीं है, वो अपने एक बेसिक सा कैमरा रखते हैं, चाहे वो अपना लैपटॉप का हो या फ़ोन का हो, और वो उससे वीडियो बना के लगाते रहते हैं। मगर उनका कंटेंट इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है, इतना मज़े का होता है कि लाखों करोड़ों लोग जो है वो उनको देखते हैं और उससे यूट्यूब भी पैसे कमाता है और जो जिसका चैनल होता है वो भी पैसे कमाता है। अब वीडियोस आपको ना सिर्फ यूट्यूब पे बल्कि आपको फ़ोन पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, व्हाट्सएप पे, लिंक्डइन पे, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पर वीडियो इस्तेमाल होता है। तो it is fast becoming a very very popular medium and tool. Writing for video, बंदा सोचता है कि भाई अगर हम वीडियो की बात कर रहे हैं तो अब इसमें राइटिंग क्या है? एक तो वो ट्रेडिशनल तरीका है विच इज़ स्क्रिप्ट लिखा जाता है, वीडियो बनाई जाती है। एक दूसरा जो तरीका है वो ऑब्वियसली आजकल आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जिनके ऊपर टेक्स्ट लिखा होता है, आपने मोबाइल पे मिली होगी। बहुत सारी जो पॉपुलर इस तरह के जो फॉर्मेट्स हैं, ए जे प्लस है वो करता है, नाउ दिस है, बज़ फीड है, बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाने वाले प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि वीडियोस बनाते हैं, उसके ऊपर वीडियो भी चल रही होती है, डायलॉग भी होता है, मगर साथ साथ एक टेक्स्ट भी होता है। बहुत दफ़ा खाली बैकग्राउंड म्यूज़िक होता है और उसके ऊपर टेक्स्ट होता है। अब ये क्यों किया जा रहा है? ये इसलिए किया जा रहा है कि लोगों के पास ज़्यादा वक्त नहीं है, तो वो जल्दी जल्दी से इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं और बड़े क्लियरली लेना चाहते हैं, और जो टेक्स्ट है वो जो वीडियो हो रही होती है उसको वो एक्सप्लेन कर देता है।
इसके लिए बहुत जॉब्स अवेलेबल हैं। इसको कॉपी राइटर्स भी कहते हैं, कंटेंट राइटर्स भी कहते हैं। फ्रीलांस में इस इसके लिए काफ़ी जॉब्स अवेलेबल हैं, जहाँ पे वो लोग ढूंढ रहे होते हैं, जहाँ पर बड़ी अच्छी ससिंक्ट इंग्लिश में, मज़े की अंग्रेज़ी में या Urdu में भी आ, वो लोग वीडियोस के ऊपर की कंटेंट लिख दें या वीडियो के स्क्रिप्ट्स लिखें। वीडियो के स्क्रिप्ट्स की हम पहले भी बात कर चुके हैं, मगर इसलिए इस सेगमेंट में हम कंसंट्रेट करेंगे उस कंटेंट की या उस टेक्स्ट की या उस राइटिंग की जो कि वीडियो के ऊपर आता है। सो, सबसे पहले you have to hook from the start. छोटी सी वीडियो होती है, एक मिनट से ज़्यादा नहीं होती है, बहुत लंबी हो गई तो दो मिनट की हो गई, इससे ज़्यादा की वीडियो होती नहीं है। तो इसका मतलब है आपको बहुत थोड़े से अरसे में, थोड़े से वक्त में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देनी है। तो आपने हुक किया स्टार्ट से, आपने एक सिंगल मैसेज पे फोकस किया। भाई अब एक डेढ़ मिनट में आप कितनी एक बात कर लेंगे, तो बेहतर यही है कि जो आप बात करना चाह रहे हैं एक मैसेज दें और अच्छी तरह इन डेप्थ तरीके से दें। कॉन्टेक्स्ट प्रोवाइड करें। अब एक तस्वीर चल रही है, अब एक ट्रेन जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जा रही है, अब किसी को पता नहीं है कि ये हम ट्रेन क्यों दिखा रहे हैं। तो आप फिर अगर उसके ऊपर हम टेक्स्ट लगाते हैं कि a train moving from Luxembourg to Paris, तो आपको पता चल जाता है कि ये इस ये जो वीडियो है इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है। सेटअप एंड पे ऑफ, यानी कि ये आप कर क्यों रहे हैं। आप सेटअप बताएं कि जी ये है क्या और इससे आपको फ़ायदा क्या होगा इस वीडियो को देखने से। या अब फ़ायदा जो है ना वो सिर्फ आ, माली तौर का फ़ायदा नहीं है, पैसों का फ़ायदा नहीं होता। फ़ायदा कभी कभार हमें अवेयरनेस या नॉलेज इंक्रीज़ का भी होता है। तो आपने ये बताना है कि जी आपको पहले ये बात पता नहीं थी, अब हम आपको बता रहे हैं, तो आपका फ़ायदा किया हमने। तो इसलिए हम इसको सेटअप एंड पे ऑफ कहते हैं। Nail your call to action. देखिए कोई भी बंदा कोई भी चीज़ पढ़ रहा हो, चाहे वो कहानी हो या ना हो, वो जब तक उसको उसके लिए उसमें कोई फ़ायदा नज़र ना आए ना अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए, या कोई लिंक ना हो, या उसके लिए कोई एक एक्शन ना हो कि जी मैं तो मैं क्या करूँगा इससे, मैं क्या एक्शन ले सकता हूँ, तो उसको इतना मज़ा नहीं आता, इतना रिलेट नहीं करता, इतना इंगेज नहीं करता। तो इसलिए अगर आप उसको बताएं कि जी ये है और इससे हम आपसे ये चाहते हैं, चाहे वो ये चाहते हो कि आप अपने नॉलेज में इजाफ़ा करें, या हम ये चाहते हो कि जी इस वीडियो के बाद आप कुछ ख़रीदें, या हम ये चाहते हो कि जी इस वीडियो के बाद आप जो है एक कॉज़ के लिए लड़ें या कोई एक्शन लें, लाइक करें, शेयर करें, किसी को बताएं कि आपने ये देखा है, तब तक वो इंगेज नहीं होता। So it's very important to have a call to action. फिर कट कट कट, यानी कि इतनी लंबी वीडियो तो होनी नहीं चाहिए, तो इन्फॉर्मेशन भी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो एक दफ़ा आपने लिख दी है तो आपको ये देखना है कि क्या मुझे वाकई सारी ये इन्फॉर्मेशन देनी ज़रूरी है या मैं इससे थोड़ा कट भी कर सकता हूँ। Rewrite for your audience.
आप अपने लिए नहीं लिख रहे हैं, आप उनके लिए लिख रहे हैं जो देख रहे हैं। तो ये देखिए कि जो आपने लिखा है वो उन्हीं की ज़बान में है, उनको मज़ा आएगा पढ़ के, उनको समझ आएगी पढ़ के कि नहीं। टोन बहुत ज़रूरी है। टोन क्या होती है? सैड टोन है, हैप्पी टोन है, एक्साइटेड टोन है, तो ये सारी चीज़ें जो है हमें देखनी होती हैं। अब हम ये नाउ दिस की एक वीडियो है, तो अगर आप ये देखें, ये इस एक वीडियो चल रही है जिसके ऊपर टेक्स्ट भी आ रहा है। तो अगर आप ये पूरा देखेंगे, जो चीज़ वो हाईलाइट करना चाहते हैं वो येलो में कर देते हैं। तो इस तरह आप अपने टेक्स्ट और कलर्स के साथ भी प्ले कर सकते हैं। आप ये भी देख रहे हो कि छोटे-छोटे सेंटेंसेस हैं, आसान लफ्ज़ हैं, मुश्किल लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं हुए हुए। तो ये बहुत ज़्यादा आपकी आई को और आपके ब्रेन को टेक्स्ट की तरफ फोकस करता चला जाता है और कहता है कि भाई ज़्यादा लंबा नहीं है, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, टेक्स्ट जिस तरह आ रहा है उसमें भी वैरायटी है, जिस तरह लिखा जा रहा है उसमें भी वैरायटी है। बहुत सारे टेम्पलेट्स इस्तेमाल होते हैं वीडियो के टेक्स्ट लिखने के लिए। जो सबसे आम तौर पे इस्तेमाल होता है मैं वही इस्तेमाल करके आपको दिखाऊंगी। यहाँ हम कहते हैं कि जी इसका जो कंटेंट है या कॉपी है वो यहाँ पे आ जाएगी, जो इसकी वीडियो है वो यहाँ पर आ जाएगी। इससे होता ये है कि जो सीन चल रहा होता है वो हमें पता होता है, उस सीन के साथ जो हमने कंटेंट या कॉपी लिखना होता है वो हम रिलेट कर सकते हैं। तो जिसने वीडियो एडिट करनी होती है या बनानी होती है उसको आसानी होती है ये देखने में कि जी अच्छा तो ये सीन है तो इसके साथ ये वाला टेक्स्ट आएगा। तो हम चूज़ करते हैं कि जी एक रेसिपी की वीडियो है और उसमें दिखाया जा रहा है कि एप्पल पाई कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो आपका पहला सीन जो है वो है शोइंग ग्रीन एप्पल्स। अब वो सीन है उसमें ग्रीन एप्पल्स दिखाया जा रहा है। अब इसका जो कॉपी है या जो टेक्स्ट है वो होगा green apples are the best for apple pies, ठीक है जी। अब हम जाते हैं सीन टू पे। सीन टू में हम दिखा रहे हैं preparing apples to be cooked. और वो पूरी वीडियो जो है उसमें दिखाया जा रहा है कि जी एप्पल्स को धोया जा रहा है, काटा जा रहा है और प्रिपेयर किया जा रहा है ताकि उनको पकाया जा सके। तो टेक्स्ट आएगा, इसके ऊपर आएगा wash the apples well and cut them in small क्यूब्स। तो आप देख रहे हैं कि हम कोशिश ये करते हैं कि टेक्स्ट को हम छोटा रखें, क्लियरली बताएं कि क्या है और सिंपल अल्फाज इस्तेमाल करें। तो अगर हम इसी तरह सीन्स लिखते जाएंगे, उसके आगे जो कॉपी है वो बताते जाएंगे, तो जो जब एडिटिंग होगी तो जो एडिटर है वो आ, उसको एडिट कर सकता है। जैसे कि हमने नाउ दिस में दिखाया था कि कुछ अल्फाज ऐसे थे जो कि येलो में हुए हुए थे क्योंकि हम उनको एम्फसाइज़ करना चाह रहे थे। तो जब आप अपना यहाँ पर लिखते हैं और आप उनको बताते हैं कि जी आपने कौन सा लफ्ज़ है जो एम्फसाइज़ करना है, यूजुअली आप उसके नीचे अंडरलाइन कर देते हैं। तो जैसे पहले वाले में मैं ग्रीन एप्पल्स को अंडरलाइन कर दूंगी, I want this to be yellow, और यहाँ पर मैं वॉश और कट और क्यूब्स को अंडरलाइन कर दूँगी क्योंकि मुझे ये तीन लफ्ज़ हैं जो कि मुझे हाईलाइट करने हैं और ये येलो में हो जाएंगे। सो इस तरह जो है आप अपने वीडियो का जो online टेक्स्ट है वो लिख सकते हैं। I hope you have fun with it. It is a lot of fun and uh, you see a lot of video like this and it's also very easy.